Jai Hind दोस्तों, मैं दीपेंद्र कुमार द्विवेदी हाजिर हूँ अपनी नई वीडियो के साथ। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि मैं आपको ड्रिल चैप्टर कंप्लीट करा रहा हूँ, तो आज उसका part 2 है और मेरे चैनल का नाम है ncc mirror, जिसने भी सब्सक्राइब नहीं किया है सबसे पहले कर लीजिए सब्सक्राइब। दोस्तों, तो मैं आज आपको इस चैप्टर में क्या-क्या पढ़ाने वाला हूँ। नंबर एक, words of command. नंबर दो, words of command बोलने का समय, कदमों की लंबाई तथा चलने का समय, agli तथा पिछली लाइन में क्या अंतर होता है और drill को करने का क्रम। ठीक है दोस्तों, मतलब drill किस क्रम में करनी चाहिए, सबसे पहले क्या करना चाहिए, वार्म अप वगैरह सब चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों, तो NCC के एग्ज़ाम में मैं ए ग्रेड की गारंटी लेता हूं, ऐसा मैं आपको हर बार बताता हूं और इस बार भी बता रहा हूं। तो दोस्तों, उसके लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, सिर्फ वीडियो से जितना नॉलेज मिलता है उसको आपको थोड़ा सा रिमाइंड करना है, मतलब दिमाग में याद रखने की कोशिश करनी है। उसके बाद प्रैक्टिकल की बात रही तो प्रैक्टिकल आपको कॉलेज से ही, जो पीआई स्टाफ रेगुलर क्लास लेते हैं वहाँ से आपको प्रैक्टिकल, मतलब कि drill का प्रैक्टिकल तो वहीं से सीखना पड़ेगा। रही एमआर के प्रैक्टिकल की बात तो वह मैं आपको बता दूंगा। और रही वेपन ट्रेनिंग की, तो उसमें भी क्या-क्या चीज़ें पूछी जाती हैं वो मैं आपको बता दूंगा। बट दो चीज़ें आपको पीआई स्टाफ से सीखनी होंगी, एक drill का प्रैक्टिकल और दूसरा आपको जो सीखना होगा वेपन्स को खोलना। ठीक है दोस्तों, क्योंकि वो वीडियो में ही समझ में आ सकता है और मेरे पास वो वेपन्स अवेलेबल है नहीं कि मैं आपको उनको खोल के दिखा सकूं। ठीक है दोस्तों, बाकी जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है वगैरह वगैरह सारी चीज़ें मैं आपको कवर कराऊंगा। ठीक है दोस्तों, बट वो चीज़ें आपको कॉलेज से ध्यान रखनी होगी और जितना भी इसका रिटर्न पोर्शन होगा वो सब मैं कवर कराऊंगा। तो जिसने भी सब्सक्राइब नहीं किया है कर लीजिए सब्सक्राइब दोस्तों, और फ्रेंडों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो हम आते हैं अपने चैप्टर पे। तो दोस्तों बात आती है words of command की। तो दोस्तों drill का अच्छा या ख़राब होना बहुत हद तक words of command बोलने पर निर्भर करता है। मतलब दोस्तों जो आपको Command दी जाती है, जैसे बोलते हैं परेड दाहिने मुड़, तो दोस्तों अगर वही आपको सही पैर पे नहीं मिलेगा, कौन से पैर पे मिलना चाहिए, तो आपकी drill तो गलत होगी। तो इसलिए बोला गया है words of command से मतलब आपका drill का सही होना या गलत होना बहुत हद तक डिपेंड करता है। अब दोस्तों बात आती है words of command के टाइप की, मतलब कितने प्रकार की होती है। तो दोस्तों words of command दो प्रकार की होती है, जैसे कि चेतावनी एक और नंबर दो कार्रवाई। दोस्तों जैसे एक एग्जाम्पल दे के समझाया गया है इसमें, परेड आगे बढ़ेगा दाहिने मोड़। तो दोस्तों आगे बढ़ेगा या आपको वार्निंग दी जा रही है कि आपको कोई Command मिलने वाली है, या आगे बढ़ेगा आपका हो गया चेतावनी और कार्रवाई आपका दाहिने मोड़ हो गई। इसमें परेड देखो यही इसमें बता रखा है वीडियो में, हम मतलब इस पेपर पे दोस्तों। तो अब बात करते हैं अगले की, words of command जोर से साफ बोले जाएं। ठीक है दोस्तों, words of command जो होनी चाहिए वो ज़ोर से बोली जाए और साफ होनी चाहिए। और दोस्तों इसमें आपको पीआई स्टाफ एक चीज़ और बोलते हैं, आप अगर पेट से बोलेंगे तो आपकी आवाज़ ज़्यादा क्लियर होगी, ज़्यादा तेज़ होगी और ज़्यादा दूर तक स्पष्ट सुनाई देगी। अगर आप गले से करते हैं तो आपके गले में भी प्रॉब्लम आती है। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं अगली चेतावनी। words of commands को साधारण आवाज़ पिच में तथा कार्रवाई को कुछ ऊंचे स्वर में बोलें। दोस्तों इसको मतलब जैसे आपको चेतावनी वाली जो चीज़ें होती हैं वो थोड़ा नॉर्मल बोल सकते हैं, जैसे परेड, पीछे लौटेगा ही आपकी हो गई चेतावनी। मगर जब पीछे मुड़ की कार्रवाई आती है तो उसमें इसमें बता नहीं रखा है, ऊंचे स्वर में ही बोलना है और कट भी करना है, जैसे पीछे मुड़, वो कट कर दिया जाता है वहाँ से दोस्तों, ठीक है, एकदम से। तो उसे बोलते हैं कि आपको कैसे बोलना है। चेतावनी words of command को साधारण आवाज़ में तथा कार्रवाई को ऊंचे स्वर में बोलें और साथ में कट भी करें। ये बुक में नहीं दे रखा है बट मैं आपको बता रहा हूँ। दोस्तों जो बात मैं आपको बता रहा था वही बात निकल के आई। चेतावनी words of command को लंबा फैलाकर बोलें तथा कार्रवाई को शीघ्र बोलें, मतलब कि कट करना है दोस्तों। तो अब अगली बात करते हैं, दोनों भागों को बोलने के बीच में कुछ अंतर होना चाहिए। मतलब दोस्तों जो आपकी चेतावनी वाली कमांड है और कार्रवाई वाली कमांड है उनके बीच में कुछ गैप होना चाहिए। दोस्तों अब बात करते हैं words of command बोलने का समय दोस्तों। तो दोस्तों थम, थम हमेशा आपका बाएं पैर पे बोला जाएगा क्योंकि थम लेफ्ट फिर राइट पे आएगा खाली एक दो, ठीक है दोस्तों। अब बात करते हैं थम कदम ताल में, तो उसमें भी बाएं पैर पर बोला जाएगा थम खाली एक दो। अब कदम ताल की बात करते हैं तो वहाँ पर दाएं पैर में बोला जाएगा दोस्तों, ठीक है। अब बात करते हैं दाएं मुड़। दोस्तों दाएं मुड़ कौन से पैर पे दिया जाएगा? दाएं पैर मुड़ आपके दाएं पैर पर ही बोला जाएगा। क्यों? मुड़ कट खाली एक दो तीन चार, ठीक है दोस्तों। तो आपका ये दाएं पैर पर बोला जाएगा। अब बाएं मुड़ की बात करते हैं तो बायां मुड़ भी आपका दाएं पैर पे ही बोला जाएगा, वही सेम शाउटिंग होगी। पीछे मुड़, पीछे मुड़ भी आपका दाएं पैर पे ही मोड़ा जाएगा और इस पे भी शाउटिंग वही होगी, कट खाली एक दो तीन चार, ठीक है दोस्तों। वैसे एक दो तीन ही बोलते हैं, चौथे पे तो ठीक उठता ही है, ठीक है दोस्तों। अब दाएं देख, दाएं देख में बाएं पैर पर बोलेगा, दाएं देख खाली एक, ठीक है दोस्तों। वहाँ से ऐसा करके शाउटिंग होती है, मैं आपको शाउटिंग भी साथ साथ में बता दे रहा हूँ। और बाएं देख में दोस्तों, बाएं देख में दाएं पैर पर देख खाली एक, हाँ दोस्तों। अब बात करते हैं सामने का सल्यूट। तो दोस्तों सामने का सल्यूट में बाएं पैर दाएं पे सल्यूट आपका बाएं पैर पर बोला जाएगा, ठीक है दोस्तों, सल्यूट। अब उसके बाद दाहिना पैर आपका खाली जाएगा, सल्यूट खाली, फिर एक दो थम हो जाएगा आपका वहाँ से, फिर सामने सल्यूट होगा, ठीक है दोस्तों। अब बाएं के सल्यूट में बाएं पैर पर कमांड जाएगी, सल्यूट खाली, फिर बायां पैर आपका डिग जाएगा, फिर आगे डाउन होगा, वहाँ सल्यूट आपका चालू हो जाता है, ठीक है दोस्तों। दाएं सल्यूट में भी सेम कार्रवाई है, आगे बढ़ में बायां पैर ज़मीन से छुआ कर, ठीक है दोस्तों। अब बात करते हैं कदमों की लंबाई तथा चलने का समय दोस्तों। तो कदमों की लंबाई, तो दोस्तों कम समय में तीस इंच का कदम, एक मिनट में सत्तर कदम दोस्तों। तो ये तो आपकी हो गए धीरे चल। अब तेज चल में बात करते हैं दोस्तों, तो तेज चल में कदम तैंतीस इंच का ठीक है दोस्तों, छोटा कदम 21 इंच का और बगल कदम 12 इंच का, कदम 120 जिसे हम 120 स्टाइल मार्च बोलते हैं दोस्तों। ठीक है, चली गई दूरी 100 गज। अब बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पर दुगने समय में दे रखा था, ये कुछ मिस प्रिंटिंग है। ठीक है, यहाँ पर ये जो इसका नाम होता है 180 चेंजिंग मार्च दोस्तों। इसमें थर्टी कदम का होता है आपका, मतलब थर्टी इंच का कदम होता है और एक मिनट में आप 180 कदम चलते हैं, तो इसे बोलते हैं 180 चेंजिंग मार्च। अक्सर ये वार्म अप के लिए कराया जाता है। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं जो नीचे नोट्स दे रखा है, तेज चाल में एक मिनट में एनसीसी के बॉयज़ कैडेट 116 कदम तथा गर्ल्स कैडेट 110 कदम, और ये मैं आपको बता देता हूँ एक जो फौजी होता है वो 120 कदम चलता है, इसलिए इसको 120 स्टाइल मार्च बोलते हैं दोस्तों। तो दोस्तों बात करते हैं अगले टॉपिक की। तो अगला टॉपिक है अगली लाइन तथा पिछली लाइन में अंतर। तो दोस्तों जब आप खुली लाइन में होते हैं, खुली लाइन चल जब आपको Command दे दी जाती है तो आपके बीच की जो दूरियाँ होती हैं वो डेढ़ सौ इंच की होती है। दोस्तों ये क्वेश्चन अक्सर आपसे पूछ लिया जाता है। निकट लाइन में जब आपको Command मिलती है उसके बाद आपके बीच की दूरियाँ रह जाती हैं साठ इंच की सिर्फ। ठीक है दोस्तों, सावधान में दोनों एड़ियाँ मिली हुई होती हैं दोस्तों और पैरों के बीच का कोण आपका 30 डिग्री का होता है, और विश्राम में एड़ियों का अंतर आपका होता है 12 इंच तथा पंजों का 18 इंच होता है। दे नहीं रखा है बट मैं आपको बता रहा हूँ। बगली कदमों की अधिकतम संख्या क्या हो सकती है? तो बगली कदम जब आप चलते हैं तो उसकी मैक्सिमम संख्या आपकी छः हो सकती है। आगे कदम या पीछे कदम की अधिकतम संख्या आपकी चार हो सकती है दोस्तों। दाएँ या बाएँ सैल्यूट में कदमों की संख्या आपकी छः होती है। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं drill का पाठ्यक्रम निम्न क्रम में चलाना चाहिए। तो दोस्तों drill कैसे करके आपको बताना चाहिए, कैसे करके समझाना चाहिए, वो सब चीज़ें इसमें आपको पता चलेंगी। शुरू का काम सावधान विश्राम। दोस्तों आपको सावधान विश्राम कराया जाए, वार्म अप कराया जाए, आधा दायरा बनाया जाए, मतलब आपको एक बोल सकते हैं अर्धवृत्त में किया खड़ा किया जाए। उसके बाद सबक का उद्देश्य अर्धवृत्त में इसलिए किया खड़ा जाता है कि आप जैसे ज़्यादा आपकी मतलब संख्या है वहाँ पर तो आपको सही से देख पाएँ। अर्धवृत्त में आप कभी खड़े होकर देखना, ज़्यादा बच्चे एक साथ देख सकते हैं। फिर वहाँ फौजी साइड में सेंट्रल पे खड़े होकर आपको बताते हैं। सबक का उद्देश्य, पहले सबक का उद्देश्य बताया जाएगा, उसके बाद उसको बयान किया जाएगा। फिर उस्ताद जो आपके पीआई स्टाफ यानी फौजी आते हैं वो आपको नमूना देंगे, उसका मतलब डेमो। ठीक है, फिर उस्ताद का नमूना गिनती के साथ होगा, आपको काउंटिंग के साथ करके दिखाएंगे। फिर उस्ताद का नमूना गिनती व बयान, गिनती भी चलेगी साथ में बयान भी करेंगे। फिर किसी से पूछेंगे कोई शक, शक या निवारण, मतलब वही तो दोस्तों आपसे पूछेंगे कोई डाउट किसी को, आपको अगर डाउट है तो आपको पूछना है, नहीं है तो मना कर देना। फिर उसके बाद उस्ताद के आदेश पर कार्य, फिर उसके बाद आपसे वो drill कराई जाती है। फिर आपसे कुछ गलतियाँ होती हैं, आपको गलतियाँ बताई जाती हैं और फिर आप परफेक्ट हो जाते हैं। दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, मैं अपने चैनल पे एक ग्रेड की गारंटी लेता हूँ N C C A B या सी सर्टिफिकेट में। तो दोस्तों जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कर लीजिए। और मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूँ, जैसा मैंने आपसे बताया था कि मैं अपने चैनल पर नोट्स अवेलेबल कराऊँगा तो दोस्तों जिसको भी नोट्स चाहिए तो वो मैं अभी बता देता हूँ, एग्जाम के टाइम पे मैं अवेलेबल कराऊंगा। बट दोस्तों जिसको भी ज्वाइन करना है तो मैंने एक telegram पे ग्रुप बनाया है, मैं वहीं पर सारे नोट्स अवेलेबल कराऊंगा, तो वहाँ पर आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए और फ्रेंडों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। दोस्तों मिलते हैं नए वीडियो नए टॉपिक के साथ। Jai Hind, जय भारत।